नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। अगर akhilesh yadav की बात करी जाए तो विपक्ष के फिलहाल एक ऐसे नेता हैं जो बीजेपी पर हमलावर नजर आ रहे हैं और विधानसभा में भी जब वो सवाल पूछ लेते हैं तो कहीं ना कहीं योगी सरकार के पास ऐसे कई मौके आते हैं जब जवाब नहीं होता। लेकिन मायावती की अगर बात करी जाए तो ये आरोप जो है वो लगाए जा रहे हैं कि वो बीजेपी की बी टीम है। दरअसल मायावती जो है वो एक वक्त पर हमलावर नजर आती थी, सवाल पूछती थी सरकार से, लेकिन आय से अधिक संपत्ति का मामला और तमाम तरह के ऐसे आरोप मायावती पर लगाए गए हैं। हालांकि कुछ मामलों में जो है वो कोर्ट के अंदर सुनवाई भी जारी है और ये भी कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है कि एक बार फिर से इन तमाम केसों की सुनवाई न सिर्फ कोर्ट में जारी कर दी जाए, शुरुआत कर दी जाए, बल्कि सीबीआई और ईडी का शिकंजा भी मायावती पर कसा जा सकता है। और इसी से बचने के लिए देखिए मायावती जो है अब बीजेपी के खिलाफ उस तरीके से मुखर नजर नहीं आती है, या फिर कहिए उन्होंने अपनी पार्टी को इतना ज्यादा उत्तर प्रदेश में समेट लिया है जिसकी कल्पना करना भी काफी मुश्किल नजर आता है। क्योंकि दलित वोट बैंक की अगर बात करी जाए तो एक ऐसा वक्त था जब मायावती बड़े से बड़े मैदान में रैलियां करती थी और ये मैदान जो है वो फुल हो जाते थे, यानी कि नाकाफी साबित होते थे। लेकिन आजकल ऐसा होता हुआ नजर नहीं आता। वोट बैंक की अगर बात करी जाए तो दलित वोट बैंक में सेंधमारी करने की कोशिश जो है वो akhilesh yadav कर रहे हैं और यही दांव अगर मायावती करती हैं तो कहीं ना कहीं akhilesh yadav फिर मुश्किलों में फंसते हुए नजर आते हैं। देखिए आपको बता दें कि 111 सीटों पर जो चुनाव जीता था, यानी कि 111 सीटों पर akhilesh yadav ने विधानसभा चुनाव के दौरान जीत हासिल की थी और कई ऐसी सीटें हैं जहां पर एक बार फिर से उपचुनाव होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें स्वार की सीट है, रामपुर पर उपचुनाव हो चुका है। ऐसे में कहीं ना कहीं विधायकों को तोड़ने में मायावती कामयाब हो जाती हैं तो फिर यह कहा जा सकता है कि आने वाले वक्त में विधानसभा में मौजूदगी भी उनकी नजर आ सकती है और कहीं ना कहीं योगी सरकार के लिए वो मुश्किलें खड़ी कर सकती हैं। हालांकि उसकी संभावनाएं बेहद कम है। जो चुनौती है वो फिलहाल akhilesh yadav के सामने है कि कैसे दलित वोट बैंक में वो सेंधमारी कर पाएंगे। अगर मायावती उनके यादव वोट बैंक में या फिर मुस्लिम समाज के वोट बैंक में सेंधमारी करती हुई नजर आती हैं तो अखिलेश शायद मुश्किलों में पड़ते हुए नजर आएंगे। आपका क्या कुछ कहना है, क्या मायावती अखिलेश को कड़ी टक्कर निकाय चुनाव में दे पाएंगी? कमेंट करके जरूर बताएगा। देखते रहिए NEXT9NEWS। नमस्कार।